लोकसभा संग्राम छियानवे से तीन सौ चौहत्तर सीटों पर हुई वोटिंग के बाद लगभग ये तय हो गया कि सरकार किसकी बनी है। दोस्तों, अगर आप चाहते मायावती देश की प्रधानमंत्री बने तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। लेकिन जनता में झूठ से ही सही आक्रोश फैल गया और मनमोहन सरकार को सत्ता से बेदखल कर मोदी की भाजपा को सत्ता की चाबी सौंप दी। राज्य मुख्यालय लखनऊ। इस बार के आम चुनाव में बुनियादी फर्क महसूस किया जा रहा है। पिछले चुनाव को देखते हुए कहा जा सकता है कि पिछली सरकारों ने अपने काम के आधार पर वोट मांगा था और वर्तमान सरकार ऐसा कुछ करती नजर नहीं आई। कभी बजरंग बली और अली की बात की गई तो कभी बालाकोट को मुद्दा बनाने की कोशिश की गई। इन सब से हटकर हिंदू मुसलमान करने की भी भरपूर कोशिश की गई, परंतु मोदी की भाजपा नाकाम रही। ऐसा ग्राउंड जीरो पर देखने को नहीं मिला। 2019 के चुनाव में मोदी की भाजपा ने पूर्व सरकारों को पीछे छोड़ दिया है। पूर्व की सरकारों ने अपने काम को आगे रख वोट मांगे थे, चाहे भाजपा की ही 2004 की अटल बिहारी वाजपेयी सरकार हो या 2009 में मनमोहन सरकार हो, दोनों सरकारों ने अपने काम के दम पर वोट मांगे थे, जिसमें देश की जनता ने अटल सरकार को नकार दिया था और सोनिया गांधी के नेतृत्व वाले यूपीए को सरकार बनाने का मौका दिया था। उसके बाद फिर 2009 में मनमोहन सिंह सरकार को ही मौका दिया था, लेकिन 2014 के आम चुनाव में आरएसएस व उससे जुड़े संगठनों के द्वारा एक झूठ फैलाया गया कि देश में भ्रष्टाचार अपनी सभी सीमाएं पार कर चुका है। इसमें इनके झूठ को सच साबित करने के लिए अन्ना हजारे ने भी बुगला भक्त बनकर आरएसएस के ही एजेंडे को आगे बढ़ाया, जिसको लोगों ने सच मान लिया, जबकि ये सच नहीं था, क्योंकि भ्रष्टाचार की क्ली को खोलने के लिए मनमोहन सरकार ने सूचना का अधिकार कानून लाकर एक क्रांतिकारी कदम उठाया था, जिसके बाद ही यह सब मामले खुले थे, जबकि हकीकत में इन मामलों में कुछ नहीं निकला। कोर्ट ने सुनवाई करते हुए ज्यादातर मामले खत्म कर दिए हैं, लेकिन जनता में झूठ से ही सही आक्रोश फैल गया और मनमोहन सरकार को सत्ता से बेदखल कर मोदी की भाजपा को सत्ता की चाबी सौंप दी। मोदी की भाजपा ने जनता को यह यकीन दिलाया था कि हम सबका साथ सबका विकास के एजेंडे पर काम करेंगे। इसको भी लोगों ने सच मान लिया, जबकि हकीकत इसके विपरीत रही। न विकास की बात हुई, न सबको साथ लेकर चलने की बात दिखाई दी, बल्कि गोदी मीडिया के जरिए हिंदू मुसलमान के नाम पर जहरीली खबरों को परोसा गया, जो अभी तक जारी है। असल बात जो देखने को मिली वो ये रही कि मोदी की भाजपा ने अपने काम को वोट मांगने का आधार नहीं बनाया और न ही काम को आधार बनने दिया। लोकसभा संग्राम 2019 के आम चुनाव में 543 सीटों में से चार चरणों में तीन सौ चौहत्तर पर चुनाव हो चुका है, जिसके बाद ये कहा जा सकता है कि देश में किसकी सरकार बनेगी ये लगभग तय हो चुका है। मोदी की भाजपा ने काम को आधार नहीं बनाने का क्या कारण है? क्या वास्तव में मोदी की सरकार काम करने व देश को आगे ले जाने में फैल रही है? ये बात सही है कि मोदी की भाजपा सरकार न देश को आगे बढ़ा पाई और न ही देश के विकास को गति दे पाई। अगर ये दोनों बातें न होती तो मोदी की भाजपा अपने कामों को जनता में मुद्दा बनाती न बना पाने की वजह ही मोदी सरकार के पास कोई ठोस कार्य नहीं है जिसके दम पर वह जनता के बीच जाती। मोदी सरकार को गोदी मीडिया का सहारा है जो उसको हिसाब से ज्यादा सपोर्ट कर रहा है।
कम मतदान को लेकर भी बहुत कुछ कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि 2014 के चुनाव में देश की जनता ने सरकार के खिलाफ भरपूर वोट किया था। उसी का नतीजा था मोदी की भाजपा ने दो सौ बयासी सीट जीत ली थी और एनडीए समेत तीन सौ तीस सीट जीतकर सरकार बनाई थी। और जब पैंसठ फीसद वोटरों ने अपने मत का प्रयोग किया था, जो आज चार चरणों में साठ फीसद हो रहा है। आमतौर पर कम मतदान सरकार के पक्ष में माना जाता है, लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि इस बार का कम मतदान मोदी सरकार की विदाई का कारण बनेगी। उसकी वजह ये मानी जा रही है कि मोदी के वोटर ने ये मान लिया है कि मोदी तो आ ही रहा है, तो उसका वोटर उतने जोश के साथ मतदान केंद्र पर नहीं है, जैसा हमने भी ग्राउंड जीरो पर देखा। मोदी के भक्तों में 2014 जैसा जोश नहीं है, लेकिन मोदी विरोधी वोटर में मतदान केंद्रों पर जाने की होड़ लगी है और वे झमाझम तरीके से मोदी के विरोध में वोटों की बारिश कर रहे हैं। यही वजह है मोदी सहित उनके रणनीतिकार इसको लेकर परेशान है कि सत्ता के जाने का कारण कम मतदान ही न बन जाए। तभी तो मोदी ने झारखंड में एक सभा के दौरान मतदाताओं से मतदान करने की अपील की। इससे पहले भी वाराणसी में भी यही बात कह चुके हैं। अगर नरेंद्र मोदी की सरकार चली गई तो मोदी को नोटबंदी व राफेल में की गई गड़बड़ियों का रह रहकर ख्याल तो नहीं आ रहा है कि सत्ता जाने के बाद इन दोनों मामलों की कहीं जांच न हो जाए। और ये सही भी है, इन दोनों विषयों पर गंभीर जांच होने पर जेल के जंगलों की हवा दिखाई दे रही होगी। इसलिए मोदी की भाजपा किसी भी कीमत पर सरकार नहीं जाने देगी, चाहे इसके लिए यूपी जैसा ही गठबंधन क्यों न करना पड़े, न होने वाला। लेकिन सियासी मजबूरियां सब कुछ करा देती है, जैसे यूपी में हुआ भी है। बसपा सपा एक मंच पर आए भी किसी को हैरत भी हुई तो किसी को खुशी भी हुई, पर सरकार नहीं जानी चाहिए, करना कुछ भी पड़े। क्या मायावती की लॉटरी निकल सकती है? तो दोस्तों, क्या आपके अनुसार सच में मायावती जी को देश का अगला प्रधानमंत्री होना चाहिए? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए।